Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plants space. काफ़ी दिनों से कोहरे के बाद चार पाँच दिन से काफ़ी अच्छी धूप भी निकल रही है, जिसमें सांप भी धूप सेकने के लिए आ रहे हैं। इसके बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। तो जैसे हम धूप में बैठे हुए रहते हैं, टेरेस Garden में हैं या बाहर वाले Garden में बैठे हुए हैं या घूम रहे हैं, तो एक आवाज़ हमें लगातार सुनाई देती थी। तो जब भी हमें कोई अलग सी आवाज़ सुनाई देती है, हम उसको नोटिस ज़रूर करते हैं, क्योंकि जो जानी पहचानी आवाज़ है उसके बारे में तो हमें पता है। जैसे कौए होते हैं या जितनी भी मैगपाई हैं या नॉर्मल बर्ड्स हैं, बुलबुल हैं, उनके बारे में सबके हमें पता है कि कौन सी चिड़िया बोल रही है। लेकिन कभी-कभी कोई अलग आवाज़ सुनाई देती है, कभी-कभी तोते यानी पैरट्स की भी आवाज़ आती है जो कि इस पेड़ पर दाना खाने के लिए आते हैं, तो हम उसको नोटिस करते हैं। क्योंकि आमतौर पर हमारे यहाँ तोते नहीं रहते हैं। जो शहर के बाहर का इलाका है, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पेड़ हैं और शांति है, जहाँ जंगल हैं, वहाँ तोते रहते हैं। लेकिन ये जो सीरस का पेड़ है, इसको शिरीष भी बोलते हैं, इस पे जो फलियाँ आती हैं इनको खाने के लिए दूर दूर से पक्षी आते हैं। और जो माइग्रेट बर्ड्स होती हैं यानी प्रवासी पक्षी होते हैं, जो दूसरे देशों से हमारे यहाँ पर कुछ दिन रुकने के लिए आते हैं। जैसे सर्दी होती है तो गर्मी वाले इलाकों में जाते हैं, गर्मी होती है तो सर्दी वाले इलाकों में आते हैं, तो वो भी इन पेड़ों पर रुक कर के जाते हैं। वो नज़ारा आपको सुबह सुबह ही देखने के लिए मिलता है। तो इसी तरह हमारे यहाँ एक नए पक्षी की आवाज़ हमें सुनाई दी और वो जो पक्षी है वो दस तरह की आवाज़ें निकाल सकता है, लेकिन नॉर्मली वो एक ही तरह की आवाज़ निकाल रहा था कुछ दिन से लगातार, तो हमने उसको नोटिस किया। इस सीरस के पेड़ पर ऐसी फली आती हैं और इनके अंदर सीड्स होते हैं। जब ये थोड़े कच्चे पक्के होते हैं तब तो पक्षी इसको आराम से खा जाते हैं, लेकिन जैसे जैसे फलियां पुरानी होने लगती हैं इनका जो सीड है वो काफ़ी हार्ड हो जाता है। फिर भी कौवे वगैरह और बहुत से पक्षी इसमें से खोलकर ये सीड्स खा लेते हैं, तो उनको अच्छा लगता है। और उनको जैसे कहीं कुछ नहीं मिलता है तो वो पक्षी या बंदर जो कोई भी, सब इस पेड़ पर आकर अपनी भूख को शांत करते हैं। तो जो पक्षी है वो काफ़ी दिन से इस पेड़ पर बैठा हुआ बोल रहा था, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा था, समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा पक्षी है, क्योंकि सीरस के पेड़ की पत्तियां इस समय पुरानी हो चुकी हैं, धुंधली हो चुकी हैं और काफ़ी ऊंचाई पर पेड़ है। तो वो जो पक्षी है वो ऐसी ही जगह पर बैठता है जो कि कैनोपीज वाले प्लांट्स होते हैं या झाड़ीदार प्लांट्स होते हैं, वहाँ पर अपने आप को छुपा कर बैठता है। और आज हमने इस पक्षी को नोटिस कर लिया, जो कि ये एक जामुन का पेड़ है, नॉर्मल जामुन नहीं है, ये छोटी वाली जामुन है। इस पर ये पक्षी बैठा हुआ था, तो हम वहाँ पर खड़े हुए थे तो अचानक से हाथ में मोबाइल भी था तो शूट कर लिया। तो यहाँ पर ये पक्षी बैठा हुआ है। वीडियो थोड़ी क्लियर नहीं है क्योंकि पक्षी काफ़ी दूर था, लेकिन फिर भी आप समझ जाएंगे अगर अगली बार आप इस पक्षी को कहीं देखते हैं। ये है ब्लैक हुडेड ओरियोल और इसको ब्लैक हेडेड ओरियोल भी कहते हैं। और ये जो पक्षी है ये पैसरीन बर्ड्स की फैमिली का पक्षी है, यानी एक तरह की आप इसको गौरैया भी कह सकते हैं और बंगाली भाषा में इसको बेनेबऊ भी कहते हैं और इष्टि कुटुंब के नाम से भी ये जाना जाता है। आप नेट पर सर्च कर सकते हैं। इसका जो कलर है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है।
पीले और काले रंग में ये पक्षी है, यानी येलो, ब्राइट येलो कलर है और ब्लैक कलर है। तो मिक्स कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है क्योंकि नॉर्मली आपको इस रंग की चिड़िया देखने के लिए नहीं मिलती हैं, लेकिन ये पक्षी हमें देखने में बहुत अच्छा लगा और ये थोड़ा छुपकर ही रहना पसंद करता है और ज़्यादातर ये पेड़ों की कैनोपीज पे, जहाँ पर झाड़ीदार पेड़ होते हैं, वहाँ छुपकर ही रहता है। हरियाली वाली जगह पर ये ज़्यादा रहना पसंद करता है। घास के तिनकों से पेड़ों में छुपाकर ये घर बनाता है और नॉर्मली दो अंडे देता है। बहुत से साइंटिस्ट मानते हैं कि ये रेजिडेंट ब्रीडर है, यानी कि ये माइग्रेट बर्ड नहीं है। ये जहाँ रहता है वहीं अंडे देता है, यानी कि पूरे साल ये वहीं रहता है जहाँ पर रहता है। ये कहीं उड़कर दूसरे देश में नहीं जाता है और ये ट्रॉपिकल साउदर्न एशिया में ज़्यादा पाया जाता है, जैसे इंडिया में, श्रीलंका में, यहाँ से लेकर इंडोनेशिया तक। और सिंगापुर का भी ये टॉप टेन बर्ड्स में से शामिल है, यानी टॉप टेन कॉमन बर्ड्स में ये सिंगापुर में गिना जाता है। दस तरह की आवाज़ें निकाल सकता है और ये इंसेक्ट और फ्रूट्स खाना ज़्यादा पसंद करता है, इसीलिए ये पेड़ों पर ही रहता है। ज़मीन पर ये बहुत कम ही आपको देखने के लिए मिलेगा, नॉर्मली ये पेड़ों पर ही रहता है। इसी तरह हमने एक वीडियो शेयर की थी इंडियन पैराडाइज बर्ड की, जो कि फ्लाई कैचर होता है, उसको दूधराज पक्षी भी कहते हैं। सफ़ेद रंग का लंबी पूंछ का पक्षी, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको वीडियो। और एक नए पक्षी के बारे में भी जल्दी ही जानकारी लेकर आएंगे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। Thank you.